नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir. दोस्तों आप सभी का वेलकम, अभिनंदन है आपके अपने यूट्यूब चैनल शिक्षक भर्ती के चैनल। दोस्तों हम बात करने वाले हैं Hindi grammar के मॉक टेस्ट में बात करने वाले हैं। आपको पता है 30 क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, साथ ही एक मॉक क्वेश्चन करेंगे। तो सभी दोस्तों का वेलकम, अभिनंदन है आपके अपने परिवार में jaiswal coaching center पे, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। तो चलिए सभी लोग तैयार हैं क्या इन 30 क्वेश्चनों को Hindi grammar के मॉक टेस्ट में? सभी को कमेंट करना है। और ये मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट जो है आपका 20 नंबर है, यानी कि प्रत्येक डेली अभी 19 क्लासेज हमारी 19 जो सेशन है कंप्लीट हो चुका है। प्लेलिस्ट में सारी क्लासेज आप पार्ट वाइज देख सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। राम पढ़ता है वाक्य है, सरल वाक्य है, संयुक्त वाक्य है, मिश्रित वाक्य है या इनमें से कोई नहीं। तो राम पढ़ता है, राम पढ़ता है, ठीक है, तो राम पढ़ता है मतलब क्या होगा, यह सरल वाक्य हो जाएगा, साधारण वाक्य हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, पहला ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न पूछा जा पूछा जा रहा है, प्यारा सा प्रश्न है, उसने परिश्रम तो बहुत किया किंतु सफलता नहीं मिली। आप लोग देखे होंगे कि सी टेट का भी जो एग्जाम हुआ है, इसमें से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे आपके परिवार मोहल्ले में, रिलेशन वाले बोलेंगे उसने तो बहुत अच्छा, ठीक है, परिश्रम बहुत किया है किंतु सफलता नहीं मिली। तो ये वाक्य कैसा होगा? देखिए दोस्तों, ये किंतु जो जुड़ गया ना, ये किंतु जो जुड़ता है यह सरल वाक्य तो हो नहीं सकता, हो, हो नहीं सकता, संयुक्त वाक्य होगा या मिश्रित वाक्य होगा। तो संयुक्त और मिश्रित इनमें बहुत कंफ्यूजन रहता है, ठीक है। तो ये भी किंतु शब्द से जुड़ा आपको मिले तो किंतु में क्या होता है सभी लोग जानते हैं, यहाँ पे आपका संयुक्त हो जाएगा, ठीक है। उसने परिश्रम तो किया किंतु सफलता नहीं मिली, तो आपका संयुक्त वाक्य हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यही सही दिशा में परिश्रम करोगे तो अवश्य सफल हो जाओगे। अगर यही सही दिशा में परिश्रम करोगे, डेली क्लासेस देखेंगे, अटेंड करेंगे, 30 क्वेश्चन मॉक टेस्ट, जो मॉक क्वेश्चन रहेंगे, मॉक टेस्ट होते हैं आपके, अटेंड करेंगे हर, हर एक क्लास, तो आप जरूर अवश्य सफल होंगे। अर्थात यदि सही दिशा में परिश्रम करोगे तो अवश्य सफल हो जाओगे, हमारा यह मिश्रित वाक्य हो जाएगा। यदि सही दिशा में परिश्रम करोगे तो अवश्य सफल हो जाएगा, यानी पहले सफलता होने के लिए आपको सही दिशा में परिश्रम करना है, ठीक है। और सही दिशा के लिए शुरुआत होती है चैनल के सब्सक्राइबर से। तो सभी मेरे प्यारे चैनल को सब्सक्राइब करें, सदस्यता हासिल कर लें, क्योंकि ये आपका अपना परिवार है। अब देखते हैं अगला प्रश्न, ईश्वर तुम्हें सफलता दे। प्रश्नवाचक वाक्य है, विस्मयवाचक है, निषेधवाचक है, इच्छावाचक है। तो ईश्वर तुम्हें सफलता दे, तो ईश्वर तुम्हें क्या सफलता दे, मतलब क्या, ईश्वर तुम्हें सफलता दे, तो सभी लोग जानते हैं प्रश्नवाचक तो हो नहीं सकता, कहीं क्वेश्चन मार्क तो है नहीं आपका, ठीक है, और निषेध यानी कि नकारात्मक भी नहीं है। तो ईश्वर तुम्हें सफलता दे तो कैसा हो जाएगा, इच्छावाचक हो जाएगा। यहाँ पे विस्मय भी नहीं है कि ऐसा बना हो, ठीक है, ऐसा भी आपका चिन्ह नहीं है, तो ये आपका इच्छावाचक हो जाए। क्या है, ईश्वर तुम्हें सफलता दो, इच्छा से जो निकलती है अपनी, ठीक है।
तो संतोष से बढ़कर सुख नहीं। अब यहाँ से बहुत से मेरे प्यारे मित्र कंफ्यूज होते हैं, बहुत से बच्चे, बहुत से कैंडिडेट यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं। कैसे कंफ्यूज हो जाते हैं कि संतोष से बढ़कर कुछ नहीं, नहीं वर्ड आ गया, नकारात्मक होना चाहिए, ठीक है। तो ये दोस्तों हमें वर्ड भी नहीं देखना, हमें अर्थ भी समझना है, सोचना है क्या प्रश्न पूछा जा रहा है। तो संतोष से बढ़कर सुख नहीं, तो कैसा आपका जो हो जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा, सरल वाक्य हो जाएगा, ठीक है। संतोष से बढ़कर सुख नहीं, सरल वाक्य हो जाएगा। संतोष से बढ़कर सुख नहीं, दोस्तों सॉरी रिपीट हुआ, रिपीट हो गया दो, ठीक है। ये क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मजदूर मेहनत करता है किंतु उसके लाभ से वंचित रहता है, अर्थात मजदूर मेहनत तो करता है किंतु उसके लाभ से वंचित रहता है। मैंने क्या बताया था, किंतु परंतु, ये सारी चीज़ें जब भी आती हैं तो आपका कौन सा वाक्य हो जाता है, ये संयुक्त वाक्य हो जाता है। क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे संयुक्त वाक्य हो जाएगा। जैसे और और आ जाता है, सारी चीज़ें बताने वाले हैं पूरा प्रोसेस। अगला प्रश्न देख लेते हैं। राजनीति अब एक व्यवसाय बनती जा रही है जो गुंडागिरी के बल पर चलती है। अब यहाँ पे देखिए ये फिर आ गया जो, तो जो में कौन सा होता है, संयुक्त, सरल, मिश्र। तो सरल तो होगा नहीं, संयुक्त होगा या मिश्र होगा। तो जो से जुड़ा हुआ शब्द हमारा क्या कहलाता है, मिश्र कहलाता है। कि राजनीति अब एक व्यवसाय बनती जा रही है जो गुंडागरी के बल पर चलती है, तो क्या हो जाएगा, मिश्र वाक्य हो जाएगा। आज बहुत पानी गिरा, साधारण वाक्य है, संयुक्त वाक्य है, मिश्र वाक्य है, उपवाक्य है। तो आज बहुत पानी गिरा, अरे भैया आज वो बहुत पानी गिरा, साधारण वाक्य हो जाएगा। आज बहुत पानी गिरा, आज कम पानी गिरा, क्या हो जाएगा, साधारण वाक्य हो जाएगा। इनमें कोई अदर तो आपका जुड़ा नहीं है शब्द, ठीक है, अदर वाक्य आपका जोड़ा भी नहीं गया, तो इसलिए साधारण वाक्य कहलाएंगे। तुलसीदास ने कहा कि विनाश काल में मनुष्य की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। तुलसीदास ने कहा कि, अब ये की से जुड़ा हुआ है, दूसरा जो शब्द एक लाइन ये हो गई, तुलसीदास ने कहा की से, फिर इसके बाद विनाश काल में मनुष्य की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। तो ये कीवर्ड जो है इससे आपका शब्द जुड़ा हुआ है, तो ये कौन सा कहलाएगा, साधारण वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, सरल वाक्य। सभी लोग कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि है। और Hindi grammar में दोस्तों जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, जितने ज़्यादा क्लासेस अटेंड करेंगे, आपको क्या रिमाइंड होता रहता है, क्योंकि ग्रामर खत्म नहीं होती है, बहुत सारे क्वेश्चन क्रिएट होते हैं, गद्यांश पद्यांश से बनते रहते हैं। तो ये हमारे के लिए क्या है, याददाश्त के लिए आप डेली रेगुलर अगर इससे आप कनेक्ट रहेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा ग्रामर के सिलेक्शन पाने के लिए और भाषा में अधिकतम नंबर लाने के लिए। तो तुलसीदास ने कहा कि विनाश काल में मनुष्य की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है, तो ये की शब्द से क्या जुड़ गया, यहाँ पे मिश्र वाक्य आपका बन जाएगा। उससे अब अकेले नहीं रहा जाता, उससे अब अकेले नहीं रहा जाता। भैया मेरा, मुझे दर्द सही नहीं जाता, मुझे दर्द, ये पीड़ा मुझे सही नहीं जाती, क्या हो जाएगा भैया, ये अपना भाव बता रहा है कि अब मैं अकेले नहीं रह सकता, या उससे अब अकेले नहीं रहा जाता, या अपनी भाव की क्रिया बता रहा है। तो भाववाच्य कौन सा वाच्य हो जाएगा, भाववाच्य हो जाएगा।
वहाँ जाओ, निषेधवाचक है, अनुरोध है, आज्ञा है, प्रश्नवाचक है। अभी आपको बोलेंगे कोई, आप मान लीजिए अध्यापक पद हो गए, अध्यापक अध्यापक बन गए, आपकी नियुक्ति हो गई, बच्चों से क्या बोलते हैं, वहाँ जाओ, इधर आओ, यहाँ जाओ, ठीक है, बोलते हो ना। तो वैसे ही जब आप बोलोगे बच्चों से कि वहाँ जाओ, ठीक है, अब कोई आपसे पूछ लेगा कौन सा वा, वाचक हो जाएगा, निषेध होगा, अनुरोध होगा, आज्ञा होगा। तो वहाँ जाओ मतलब आप आज्ञा दे रहे हैं ना अपने बालक को, अपने बच्चों को आप आज्ञा दे रहे हैं कि वहाँ जाओ, ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपका, यह आज्ञावाचक हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जब तक वह घर पहुंचा तब तक उसके पिता जा चुके थे। जब तक वह घर पहुंचा तब तक, जब भी आपको तब तक से आपका शब्द जुड़ा मिले तो वह कौन सा होगा, सरल, संयुक्त, मिश्र। तो तब तक से जुड़ा हुआ जो वाक्य शब्द होता है वह हमारा मिश्र कहलाता है। एक वाक्य हो गया कि जब तक वह घर पहुंचा, फिर इसके बाद उसके पिता जा चुके थे। तो जब तक वह घर पहुंचा उसके बाद क्या पिता जा चुके थे, तब तक से जुड़ा हुआ है, तो तब तक से क्या हो जाएगा आपके यहाँ पे मिश्र वाक्य हो जाएगा। मोहन नहीं आने वाला है, क्या है प्रश्न, ध्यान दीजिएगा। मोहन नहीं आने वाला है, बलदायक, संदेहवाचक है, स्वीकारात्मक है या नकारात्मक। तो मोहन नहीं आने वाला, तो नहीं आ गया तो सभी लोग यहाँ पर आपका नक, ए, क्या हो जाएगा, ठीक है, तो नकारार्थक हो जाएगा आपका। कौन है, नकारार्थक, यानी नहीं आपका हो जाएगा, कौन सा अर्थक कहलाएगा, नकारार्थक कहलाया जाएगा। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। उम्मीद है दोस्तों हर एक क्वेश्चन आप लोग अच्छे तरीके से अटेंड कर पा रहे हैं। और नीचे कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर अंत में जरूर बताइएगा, इस मॉक टेस्ट में आपका स्कोर क्या है। किस वाक्य में क्रिया का भाववाच्य प्रयोग है? लड़कियों ने माँ को देखा, उससे फल नहीं खाए गए, घोड़ा हिनहिनाता है, यह काम तुमसे ही संभव है। तो किस वाक्य में क्रिया का भाववाच्य है? तो क्रिया का भाव भाववाच्य कहाँ पर है? क्रिया मानी करना, तो घोड़ा हिनहिनाता है, घोड़ा हिनहिनाता है, घोड़ा क्या करता है, हिनहिनाना, हिना हिनहिनाना क्या हो जाए, क्रिया हो गया। और क्रिया को भाववाच्य में बदलना, तो वह अपना क्या भाव बता रहा है क्रिया करके, उसका भाव क्या है, हिनहिनाना, हिनाना अपना भाव बता रहा है, तो घोड़ा का हिनहिनाना भाववाच्य कहलाएगा। ठीक है, एक कंसेप्ट जान लीजिए कि क्रिया के जिस रूप में ना तो कर्ता की प्रधानता होती है ना ही कर्म की, बल्कि क्रिया का ही भाव ही प्रधान हो, वह हमारा भाववाच्य होता है। जैसे मोहन से टहला भी नहीं जाता, मुझसे उठा नहीं जाता, मुझसे सोया नहीं जाता, ये सारे क्या हो जाएंगे आपके, यह भाववाच्य कहला जाएंगे। ठीक है, अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। निम्न में से भाववाच्य वाक्य चयन करना है। सीता कपड़ा सीती है, यहाँ बैठा नहीं जाता, कपड़ा सिया जाता है, मेरे द्वारा पुस्तक पढ़ी गई। तो अभी हमने क्या पढ़ा कि ये मुझसे पढ़ा नहीं जाता है, यहाँ बैठा नहीं जाता है, ये क्या हो जाएगा भाव, वो अपना भाव बता रहा है कि मेरे से ये नहीं किया जाता, वो अपना भाव प्रकट कर रहा है, तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, प्यारा सा प्रश्न है कि निम्न में से कृतवाच्य वाक्य का चयन करना है। वाच्य से प्रश्न आ जाते हैं, ध्यानपूर्वक देखिएगा, आपके गद्यांश पद्यांश से वाच्य के प्रश्न आते हैं, ध्यानपूर्वक कंसेप्ट क्लियर कीजिएगा। तो कृतवाच्य पूछा गया है, मोहन पुस्तक पढ़ता है, आपके द्वारा मालूम है, नींद नहीं आती है, पुस्तक पढ़ी गई है। तो कृतवाच्य हम पूछ बता रहे हैं। तो कृतवाच्य क्या हो जाएगा यहाँ पर? मोहन पुस्तक पढ़ता है। मोहन क्या करता है? पुस्तक को पढ़ता है। यहाँ पर क्या हो जाएगा? कृतवाच्य हो जाएगा। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न प्यारा सा है कि इनमें से सरल वाक्य का चयन करना है। उसने कहा कि कार्यालय बंद हो गया, सुबह हुई और वह आ गया। राहुल धीरे धीरे लिखता है, जो बड़े हैं उन्हें सम्मान दो। देखिए सरल वाक्य, देखिए यहाँ पे भी की है, यहाँ पे और है और यहाँ पे अल्प विराम है। ये तीनों सरल वाक्य नहीं है, पहचान है आपका। अगर ये सबसे जुड़े हुए हैं, ठीक है, तो हमारा तीसरा आपका क्या हो जाएगा? राहुल धीरे धीरे लिखता है, सरल वाक्य हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि इनमें से मिश्र वाक्य का चयन कीजिए। रोहन आम खा रहा है, वह पंडित है किंतु हठी है, आकाश में बादल गरजता है, वह कौन सा व्यक्ति है जिसने महात्मा गांधी का नाम ना सुना हो? तो मिश्र वाक्य पूछा गया है, तो सभी लोग जानते हैं मिश्र वाक्य। वह कौन सा व्यक्ति है जिसने महात्मा गांधी का नाम ना सुना हो? तो मिश्र वाक्य यहाँ पर डी ऑप्शन पर आपका हो गया। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, इसके बाद ठीक है दस क्वेश्चन और करेंगे। अब इस प्रश्न को देखिएगा ध्यानपूर्वक, बहुत अच्छा है, इंटरेस्टेड क्वेश्चन है कि इनमें से मिश्र वाक्य का चयन कीजिए। तो ये आपका क्वेश्चन ये भी रिपीट हो गया है, ठीक है, टाइपिंग में दिक्कत हो जाती है, टाइपिंग प्रॉब्लम में। अब देखते हैं अगला प्रश्न, किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? गेहूँ पिस रहा है, मैं बालक को जगवाता हूँ, मदन गोपाल को हंसा रहा है, राम पत्र लिखता है। राम क्या करता है? पत्र लिखता है। तो यहाँ पर तो क्रिया हो रही है, यानी सकर्मक हो गया। गेहूँ पिस रहा है, देखो पत्र लिखेगा तो पन्ना भरेगा, पेन से पत्र लिखेगा तो पेन खत्म होगी। देखिए अकर्मक क्रिया वहाँ होती है जहाँ पर कोई क्रिया हो कि वह क्रिया किसी दूसरे पर प्रभाव न डाल पाए। जैसे गेहूँ पीस रहा है, गेहूँ पीसेगा लेकिन यह प्रभाव किसी पर नहीं डाल रहा, जतवा तो नहीं घिस जाएगा या आपके चक्की तो नहीं घिसती है, यानी गेहूँ पीस रहा है, ठीक है। जतवा से भी पत्थर से भी गांव में होता है, ठीक, क्योंकि हम गांव से हैं, ठीक है, तो हम ये सारी चीज़ें जानते हैं, लोकल भाषा जानते हैं, होम लैंग्वेज जो भी है सारी चीज़ें जानते हैं, ठीक है। तो दोस्तों किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? देखिए चिड़िया उड़ रही है, चिड़िया आकाश में उड़ती है, तो चिड़िया आकाश में उड़ रही किसी को प्रभावित करती है क्या? नहीं कर रही है, तो अकर्मक क्रिया यानी गेहूं पिस रहा है, अकर्मक हो जाएगा। मैं बालक को जगवाता हूँ, बालक को जगवाओगे तो क्या हो जाएगा? बस उठेगा, तो प्रभावित हो रहा है। आपके, आप किसी को जगा उठाने जाओगे तो जग जाएगा, प्रभावित होगा आपसे, कुछ ना कुछ क्रिया होगी, ठीक है। मदन गोपाल को हंसा रहा है, जब आप मदन जो है गोपाल को हंसा रहा है तो हंस रहा है, यहाँ पर क्या होगा? सकर्मक हो जाएगा। राम पत्र को लिखता है, एक प्रभावित होना चाहिए, ठीक है, तो आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा।
वह अपनी कक्षा का सर्वाधिक प्रतिभाशाली छात्र है। इस वाक्य का बिना अर्थ बदले निम्नलिखित में से कौन सा नकारात्मक वाक्य उपयुक्त होगा? अब आपको अर्थ नहीं बदलना। वह अपनी कक्षा का सर्वाधिक प्रभावशाली छात्र है, वह अपनी कक्षा का सर्वाधिक प्रभावशाली छात्र नहीं है। उसके सम्मान उसकी, उसके सम्मान कक्षा में कोई प्रतिभाशाली छात्र नहीं है। प्रतिभा में वह अपनी कक्षा के किसी छात्र से कम नहीं है और अपनी कक्षा के प्रतिभाशाली छात्रों में उनकी गिनती है। तो सभी लोग जानते हैं। देखिए यहाँ पर प्रश्न अच्छा पूछा गया है, ध्यान दीजिएगा, ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है, अच्छा प्रश्न है। वह अपनी कक्षा का सर्वाधिक प्रतिभाशाली छात्र है या उसके सम्मान उसकी कक्षा में कोई प्रतिभाशाली छात्र नहीं। सम्मान नहीं क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। तो बी ऑप्शन आई थिंक सही होना चाहिए। अब देखते हैं अगला प्रश्न, प्यारा सा प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। ट्वेंटी थ्री नंबर क्या पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित मिश्र वाक्य में कौन सा विशेषण उपवाक्य है। अब आपको क्या करना, विशेषण उपवाक्य पहचानना है। मैं कहता हूं कि भोपाल जाओ, लखनऊ जो उत्तर प्रदेश की राजधानी है एक ऐतिहासिक नगर है। जब मैं स्टेशन पहुंचा तभी ट्रेन आई। मैं चाहता हूं कि आप यहीं रहें। तो दोस्तों विशेषण उपवाक्य यानी लखनऊ जो उत्तर प्रदेश की राजधानी है और एक ऐतिहासिक नगर है, ये क्या हो जाएगा, विशेषण उपवाक्य। अब आप बोलेंगे विशेषण उपवाक्य क्या है, या एडजेक्टिव जो क्लाज होते हैं ये क्या है। तो दोस्तों विशेषण उपवाक्य यानी एडजेक्टिव जो क्लाज होता है, जो उपवाक्य किसी दूसरे उपवाक्य में आए संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता प्रकट करता है उसे विशेषण उपवाक्य कहते हैं। दूसरे शब्दों में जो गौण उपवाक्य प्रधान उपवाक्य की संज्ञा, सर्वनाम या संज्ञा पदबंध की विशेषता बताएं वह विशेषण उपवाक्य कहलाते हैं। आई थिंक आप लोग अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम है। jaiswal sir आप सभी को नमन करते हैं क्योंकि आप वो कार्य करने वाले हैं, शिक्षा दान का कार्य है, शिक्षा देने जा रहे हैं बच्चों में, ठीक है, देश की पीढ़ी का निर्माण कर रहे हैं आप लोग, और शिक्षा दान सबसे बड़ा दान होता है। तो आप सभी को जय हिंद दोस्तों। अब देखते हैं अगला प्रश्न। उसने कहा कि मैं घर जाऊंगा। सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र, मिश्र वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य। तो उसने कहा कि मैं घर जाऊंगा, तो की वर्ड जब भी आए तो क्या करना भैया, मिश्र वाक्य। की क्या हो गया, मिश्र वाक्य हो जाएगा। और अच्छा क्वेश्चन देखिएगा ध्यानपूर्वक, ये चीज़ें बहुत ही नॉर्मल है, सिंपल होती हैं, लेकिन समझने वाली बात है, ध्यान दीजिएगा कि कौन सा अल्प विराम चिन्ह है, ठीक है। यहाँ पे मिसप्रिंट हो जाता है कि कौन सा, कौन सा करें क्या नहीं कहें, ठीक है। तो सभी लोग जानते हैं ये जो सेकंड नंबर है ये अर्ध अल्प विराम होता है और ये अल्प विराम होता है, ये फुल स्टॉप होता है।
ठीक है, तो यहाँ पे क्या पूछा गया, अल्प विराम, तो आपका सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। बहुत ही सरल क्वेश्चन होते हैं, सरल भी पूछे जाते हैं, तो ये भी हम रिमाइंड कर लेते हैं एक बार। कौन सा अर्ध विराम चिन्ह है, तो अभी हमने बताया था कौन सा अर्ध विराम है, फटाफट कमेंट के द्वारा बताएंगे सभी लोग। अर्ध विराम है और अंतिम बताना भी है तीस में से आपका कितना है। अगर डेली आप, ठीक है, पच्चीस प्लस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस ऐसे नंबर आते हैं तो बेहतरीन आपका प्रिपरेशन चलता रहेगा। और डेली क्लासेस देखिए, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन शुरू पर ही है, क्योंकि पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है और राष्ट्र हित में शिक्षा की बात की जाती है। और जल्द ही जल्द दोस्तों आपकी जो भी पुरानी पीडीएफ है आपको टेलीग्राम से मिल जाएगी और ये सारी चीज़ें भी जल्द से जल्द आपको पीडीएफ के द्वारा मिलने जा रही, सारी चीज़ें हम प्रोसेस कर रहे हैं। ठीक है, चलिए, तो कौन सा अर्ध विराम चिन्ह है, तो हमने अभी बताया कि जो बी ऑप्शन है हमारा अर्ध विराम चिन्ह कहलाता है। और अरे उसने तो कमाल कर दिया, तो हमने बताया था जब भी ये चिन्ह आपको देखने को मिले तो क्या हो जाएगा, यह विस्मय, विस्मय बोधक का चिन्ह होता है, सभी लोग जानते हैं। अरे उसने तो कमाल कर दिया, आह इतना सुंदर अच्छा है, ठीक है, आइए सारी चीज़ें आए। तो हमारा ये टैग वर्ड है या टैग चिन्ह है, ये टैग चिन्ह देखना है तो हमें विस्मय बोधक के ऑप्शन पर जाना है। राम घर गया उसने माँ को देखा का संयुक्त वाक्य बनेगा। राम घर गया और उसने माँ को देखा। राम ने घर जाकर, देखिए दो आपके स-, दो आपके ये, ठीक है, दो शब्द यानी कि, ए, दो वाक्य दिए गए हैं, इन दोनों वाक्यों को क्या संयुक्त करके जोड़ना है। तो हमने क्या बताया था, संयुक्त में क्या होता है, और जब भी कर दें, नहीं राम गया और उसने माँ को देखा, तो और अगर शुभ जड़ गया तो हमें क्या होगा, संयुक्त से जोड़ा जाता है शब्दों को। वह कौन सा व्यक्ति है जिसने जवाहरलाल नेहरू का नाम ना सुना हो? वह कौन सा व्यक्ति है जिसने जवाहरलाल नेहरू का नाम ना सुना हो? अब कौन सा वाक्य है आपका, सरल वाक्य तो होगा नहीं, संयुक्त होगा, मिश्र होगा। इसमें बहुत सारा कंफ्यूजन होता है, ठीक है, तो यहाँ पर मिश्र होगा, ना तो यहाँ पे और लिखा हुआ है, ना तो यहाँ पे की लिखा हुआ है, ठीक है, तो इस कौन सा हो जाएगा आपका, यहाँ पे मिश्र वाक्य ऑप्शन हो जाएगा। और चलिए मॉक क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका जवाब जो है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और आपका आंसर क्या है मॉक क्वेश्चन का देख लेते हैं कि वाक्य के घटक होते हैं। जी हाँ दोस्तों, वाक्य के घटक होते हैं उद्देश्य और विधेय, कर्ता और क्रिया, कर्म और क्रिया, कर्म और विशेषण। तो वाक्य के घटक कौन-कौन से होते हैं, चार ऑप्शन है, नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। और देखते हैं भैया कितना आपका प्रिपरेशन है, कितनी आपकी तैयारी है, क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पे सर्वोपरि है। हर एक तैयारी, हर एक कंसेप्ट, हर एक, ठीक है, प्रिपरेशन इंपॉर्टेंट है, हर एक सेशन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। तो सभी मित्रों को शुभ रात्रि, जय हिंद, वंदे मातरम।